फ्रेंड्स, आपका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज हम इन बची खुची वूल से, जो मेरे पास ये थोड़ी थोड़ी सी बची हुई वूल है, इससे हम, और यहाँ पर मैंने ली है नाइन नंबर की नीडल। ये आप देख लीजिए, नाइन नंबर की नीडल है और ये बची खुची वूल से हम बहुत ही सुंदर ये मल्टी कलर में डिजाइन बनाएंगे। तो इस डिजाइन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर फाइव के मल्टीपल में फंदे लेके दो फंदे मैंने एक्स्ट्रा लिए हैं, दो फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं तो मेरा ये डिजाइन अच्छे से सेट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस डिजाइन को आप बेबी sweater में डालिए, बेबी Cardigan में डालिए, jacket में डालिए, शॉल में डालिए, स्टोल में डालिए, कैप में डालिए, सभी प्रोजेक्ट में बन के ये रेडीमेड से भी सुंदर डिजाइन बनता हुआ आएगा। तो फ्रेंड्स, डिजाइन आपके सामने है। यदि आपको मेरा ये ब्यूटीफुल सा रेडीमेड लुक में डिजाइन पसंद आए तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। डिजाइन आपके सामने है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम ये सुंदर सा डिजाइन बनाना सीखते हैं कि ये डिजाइन हमने किस तरह से बनाया है। इस डिजाइन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर फाइव के मल्टीपल में फंदे लेके दो फंदे एक्स्ट्रा लिए, तो मेरा ये डिजाइन अच्छे से सेट हो जाएगा। तो फंदे डालने के बाद मैंने चार सिलाई सीधी तरफ से भी उल्टी बनाई है और उल्टी तरफ से भी मैंने बॉर्डर के तौर पे ये चार सिलाई उल्टी बना के कंप्लीट की है। टोटल मैंने चार सिलाई सिलाई बनाई। चार सिलाई में मेरा ये इस तरह से दो डिजाइन बनते हुए आए हैं। तो अब हमें क्या करना है, एक सिलाई और हम यहाँ पर पांचवी सिलाई है जो, इसे भी हम उल्टी बना लेंगे क्योंकि इस डिजाइन को हम उल्टी साइड से बनाना शुरू करेंगे। पांचवी सिलाई को हम यहाँ से उल्टी उल्टी बना लेंगे और इस डिजाइन को मैंने नाइन नंबर की यानी कि नौ नंबर की सिलाइयों से बनाया। नौ नंबर की सिलाई से अगर आप बनाएंगे तो डिजाइन बहुत ही सुंदर उभरा उभरा सा रेडीमेड लुक में बनता हुआ आएगा। तो मैं ये सिलाई बना लेती हूँ, फिर देखते हैं आगे हम किस तरह से डिजाइन डालेंगे। तो ये देखिए, मैंने इस पांचवी सिलाई को भी उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लिया है। तो यहाँ से मानिए उल्टी साइड से बॉर्डर बनाने के बाद आप उल्टी साइड आ जाइए। उल्टी साइड से डिजाइन की पहली सिलाई शुरू होगी। डिजाइन लगा के हम धागा लगा के डिजाइन डालेंगे। ये इस तरह से हम धागा लगाएंगे। पहले फंदे को तो हम ऐसे उतारिए या बनाइए, वो आपके ऊपर आपकी मर्जी है। अब धागा अपनी ओर करके पूरी सिलाई को हम इस तरह से धागा लगा के पूरी सिलाई को हम ऐसे उल्टा उल्टा ही बना लेंगे। डिज़ाइन की पहली सिलाई उल्टी साइड से हम पूरी सिलाई को इस तरह से उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। ये मैंने पूरी सिलाई को धागा चेंज करके उल्टी साइड से उल्टा उल्टा बना लिया। अब आ गए हैं हम डिज़ाइन की दूसरी सिलाई और सीधी सिलाई की तरफ। यहाँ से अब हम अपना डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे कि ये डिज़ाइन हम किस तरह से बनाएंगे। पहले फंदे को तो आप उतारिए या बनाइए, वो आपके ऊपर आपकी मर्जी। तो मैंने पहले फंदे को ऐसे ही स्लिप कर लिया। अगला फंदा एक हम बनाएंगे उल्टा इस तरह से, धागा पीछे करेंगे, फिर से एक फंदा सीधा, धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। तो यहाँ पर मैंने पहले फंदे को मानिए सीधा बनाया, अगला फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक उल्टा, एक फंदा सीधा। इस तरह से मैंने ये पहले फंदे को मैंने स्लिप कर लिया है। धागा अपनी ओर करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करके। अब हमने ये फंदा सीधा तो बनाना, लेकिन हमें किस तरह से बनाना, हमने ऐसे नहीं बनाना है। जो ये आपको ये वाला होल दिखाई दे रहा है नीचे से, इसमें से सिलाई डाल के इस फंदे को हम ऐसे सीधा बनाएंगे। तो ऐसे बनाने से हमारी ये बीच की फली उभरी उभरी आएगी। धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से हम एक फंदा सीधा बनाएंगे, लेकिन ऐसे नहीं बनाएंगे। सभी इस सिलाई में जो सीधे फंदे बनाए जाएंगे वो यहाँ नीचे इस डिजाइन में, पूरे डिजाइन में सीधे फंदे को हम यहाँ ऐसे होल से निकाल के सीधा फंदा बनाएंगे। देखिए पहला फंदा मैंने स्लिप किया, अगला फंदा उल्टा, अगला फंदा सीधा बनाया लेकिन होल से निकाल के बनाया, अगला फंदा उल्टा, अगला फंदा सीधा, फिर होल से निकाल के बनाया। धागा अपनी ओर करके हम अब सात फंदे उल्टे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और सात। सात फंदे हमने उल्टे बनाए। धागा पीछे करेंगे, फिर से इस फंदे को सीधा बनाएंगे, लेकिन ऐसे नहीं बनाएंगे। जो ये आपको ये वाला होल दिखाई दे रहा है, ये वाला, इसमें से हम सिलाई डालेंगे और सीधा फंदा बना लेंगे। धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से एक फंदा हम सीधा बनाएंगे और इस होल से निकाल के फंदा सीधा बनाएंगे इस तरह से।
अब धागा अपनी ओर करके फिर से हम सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। धागा पीछे, फिर से इस फंदे को हम सीधा बनाएंगे और यहाँ होल से निकाल के ही बनाएंगे। धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से एक फंदा सीधा होल से निकाल के, फिर से धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से इस फंदे को होल से निकाल के ऐसे सिंपल सीधा लास्ट का बना लेंगे। तो ये हमने यहाँ पर डिजाइन की दूसरी सिलाई को सीधी साइड से बना के कंप्लीट कर लिया। अब आ गई है डिजाइन की उल्टी तरफ है और तीसरी सिलाई है हमारी। तो अब हमें क्या करना है, ध्यान दीजिए। एक फंदा तो ये ऐसे ही हम पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे और जो अब ये उल्टा फंदा दिखाई दे रहा है इसे हमने सीधा बनाना हो और ऐसे होल से निकाल कर ही बनाना है। धागा अपनी ओर, अगला फंदा उल्टा, धागा पीछे, अगला फंदा जो ये सीधा दिखाई दे रहा है उल्टी साइड से, इस साइड से हमने उल्टा बनाया था, तो इसे भी हमने ऐसे होल से निकाल के ही बनाना है। धागा अपनी ओर। अब हमें क्या करना है, आगे हमने ध्यान दीजिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, सात, आठ और एक ये नौ। नौ फंदे हमने यहाँ पर उल्टे बना लेने। नौ फंदे उल्टे बना के धागा पीछे, फिर जो ये एक फंदा यहाँ पर सीधा दिखाई दे रहा है इसमें यहाँ होल से निकाल के ही बनाएंगे सीधा फंदा। धागा अपनी ओर, फिर से हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। आठ और ये नौ, नौ फंदे हम ऐसे उल्टे बनाएंगे। धागा पीछे। अब जो ये सीधा फंदा आपको दिखाई दे रहा है इसके यहाँ होल से निकालेंगे और सीधा फंदा ही बनाएंगे। धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से आ गया सीधा फंदा, तो इसे हम यहाँ होल से निकाल के ही सीधा फंदा बनाएंगे। लास्ट के फंदे को हम उल्टा बनाएंगे। तो ये हमने यहाँ पर तीसरी सिलाई को उल्टी साइड से बनाते हुए कंप्लीट कर लिया है।
तो ये तीन सिलाइयों में हमारा डिजाइन यहाँ से देखिए दो ये इस तरह से फली बनती हुई दिखाई दी है, बीच में उल्टे फंदे, तो डिजाइन बनना तीन सिलाई में स्टार्ट हो गया। तो अब आ गए हैं चौथी सिलाई और सीधी सिलाई की तरफ। पहले फंदे को स्लिप करके धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, फिर से जो सीधा फंदा है इसे हम ऐसे होल से निकाल के बनाएंगे। धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से जो सीधा फंदा ये फली बनती आई है तो होल से निकाल के सीधे फंदे को बनाएंगे। धागा अपनी ओर, आगे हमारे ये सात फंदे उल्टे हैं तो सात फंदे हम उल्टे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, धागा पीछे, फिर से जो ये होल से सीधा फंदा दिखाई दे रहा है होल से निकाल के सीधा ही बनाएंगे। धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से जो सीधा फंदा फली वाला दिखाई दे रहा है इसे होल से निकाल के सीधा बनाएंगे। अब फिर से हम सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, धागा पीछे, फिर से जो ये फली वाला फंदा दिखाई दे रहा है यहाँ होल से निकाल के सीधा बनाएंगे। धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से जो फली वाला फंदा है इसे सीधा ही बनाएंगे। धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से लास्ट के फंदे को हम ऐसे ही सीधा बुन लेंगे। तो ये हमने अपनी इस सिलाई को बना के कंप्लीट कर लिया। आ गए हैं डिजाइन की अगली सिलाई और उल्टी सिलाई की तरफ। अगली सिलाई को हम किस तरह से बनाएंगे, पहले फंदे को ऐसे उतार के धागा पीछे करेंगे। जो ये फली वाला फंदा दिख रहा है इसे होल से निकाल के बनाएंगे। धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, जो फली वाला फंदा फिर से होल से निकाल के बनाएंगे। धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से आगे हम ये एक फंदा स्लिप किया, एक होल से निकाल के सीधा बनाया, फिर से उल्टा, फिर से होल से निकाल के फिर से उल्टा, फिर से उल्टा बनाने के बाद फिर एक, दो और तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ।
आठ और एक नौ, नौ फंदे हम उल्टे बनाएंगे। फिर से हम जो ये फली वाला फंदा उल्टी साइड से दिखाई दे रहा है इसे होल से निकाल के बनाएंगे। धागा अपनी ओर आगे फिर से हम उल्टे फंदे बनाएंगे। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। नौ फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा पीछे करेंगे। जो फली वाला फंदा फिर से आ गया है सीधा, इसे सीधा होल से निकाल के बनाएंगे। धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से हम सीधे फंदे को होल से निकाल के बनाएंगे। धागा अपनी ओर, लास्ट के फंदे को हम ऐसे उल्टा बना लेंगे। तो ये हमने उल्टी सिलाई को बुनकर कंप्लीट कर लिया है। अब आ गए हैं फिर से सीधी सिलाई की तरफ। जैसे मैंने दूसरी और तीसरी सिलाई बनाई थी इसी तरह से हम, जैसे ये दो डिजाइन आई हमारे, इसी तरह से हम दो डिजाइन और बनाएंगे इसी इन सिलाइयों की तरह, दूसरी और तीसरी सिलाई की तरह। फिर देखते हैं आगे हम किस तरह से बनाएंगे। मैं ये दो डिजाइन और बना लेती हूँ। जैसे मैंने दूसरी और तीसरी सिलाई बनाई है उसी तरह से बनाते हुए दो, ये हम ये चार सिलाई बना लेते हैं। चार सिलाइयों में ये दो डिजाइन आएंगे। फिर देखते हैं आगे हम किस तरह से बनाएंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पर अपनी ये दो डिजाइन और बना के कंप्लीट किए हैं। तो यहाँ पर मेरे एक, दो, तीन, चार, चार डिजाइन बीच में दिखाई दे तो आठ सिलाई में ये यहाँ तक मेरा डिजाइन बन के आया है। तो डिजाइन आठ सिलाइयों में कुछ इस तरह से बनता हुआ दिखाई दिया। तो अब हमारे डिजाइन की यहाँ से नौवीं सिलाई, नौवीं सिलाई को हम किस तरह से बनाएंगे, सेम जैसे मैंने यहाँ पर धागा चेंज करके पहली सिलाई को बनाया था उसी तरह से फिर से हम नौवीं सिलाई को धागा चेंज करके ये वाइट कलर वाला फिर से हम लगाएंगे और पूरी सिलाई को हम जैसे हमने यहाँ नीचे से येलो कलर का धागा लगा के पूरी सिलाई को उल्टी साइड से उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट किया था, इसी तरह से हम इस नौवीं सिलाई को भी उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लेंगे। तो ये मैंने वाइट कलर लगा के पूरी सिलाई को ऐसे उल्टा उल्टा बना लिया। अब आ गए हैं डिजाइन की, यहाँ पर दसवीं सिलाई है और सीधी सिलाई है। दसवीं सिलाई को हम जैसे मैंने यहाँ दूसरी सिलाई बनाई थी बनेगी तो उसी तरह, लेकिन अब की बार डिजाइन हमारा शिफ्ट होगा। ये उल्टे वाला डिजाइन इन सीधों के ऊपर आएगा और जो ये सीधे फंदे आपको दिखाई दे रहे हैं ये वाले, ये यहाँ बीचों बीच आएंगे। तो किस तरह से हम डिजाइन को शिफ्ट करेंगे, तो फ्रेंड्स पहले फंदे को स्लिप किया, दूसरा फंदा उल्टा, तीन, चार, पाँच, छ, सात। ये जैसे यहाँ बीच में उल्टे उल्टे सात फंदे थे, इसी तरह से मैंने ये फंदे, सात फंदे व्हाइट कलर से उल्टे उल्टे बना लिए। और फिर से हम एक फंदा सीधा बनाएंगे, लेकिन इस तरह से। इसे हम यहाँ ऐसे नहीं बनाएंगे, फिर से हम यहाँ होल से निकाल के सीधा फंदा बनाएंगे। धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से सीधा फंदा लेकिन होल से निकाल के बनाएंगे। धागा अपनी ओर, फिर से हम सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, सात फंदे उल्टे, धागा पीछे। फिर से हमने इस तरह से ये वाले दो, ये फली वाले फंदे यहाँ पर बनाने हैं। तो सीधा फंदा बनाएंगे लेकिन होल से निकाल के बनाएंगे। धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से एक फंदा सीधा लेकिन होल से निकाल के, धागा अपनी ओर। लास्ट के बचे हैं फिर से, जैसे मैंने यहाँ पर सात फंदे उल्टे बनाए तो यहाँ पर भी हम सात फंदे उल्टे बनाएंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। ये दसवीं सिलाई सीधी साइड से बनके कंप्लीट है। अब आ गई डिजाइन की ग्यारहवीं सिलाई। इन सिलाइयों को आप दसवीं सिलाई को और ग्यारहवीं सिलाई को ध्यान से देखिए, क्योंकि आगे फिर हमें इसी तरह से सिलाइयाँ बनानी है। छह सिलाई और हमने इसी तरह से बनानी। पहले फंदे को ऐसे ही पर्ल वाइज स्लिप करके ये हमने फिर से हमने सात फंदे उल्टे बनाने हैं। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात फंदे तो हमने जो उल्टे बनाए थे उसी तरह से बनाना। अब आ गए हैं इन फंदों के ऊपर हम, तो इसे हमने किस तरह से बनाना है यहाँ से आप खुद देख लीजिए। बी दोनों तरफ एक एक उल्टा फंदा दिखाई दे रहा उल्टी साइड से, और ये फंदा हमारा सीधा दिखाई दे रहा। तो इन फंदों को तो हम साइड के फंदों को उल्टे ही बनाएंगे। धागा पीछे करेंगे, जो सीधा फंदा है इसे होल से निकाल के बनाएंगे। धागा अपनी ओर फिर से हम उल्टे फंदे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। सात फंदे ये इस तरह से हमने उल्टे बनाए। एक, आठ, आठ फंदे उल्टे बनाएंगे। धागा पीछे करेंगे, फिर से जो ये हमें आठ और एक, ये नौ नौ फंदे हम इस तरह से उल्टे बनाएँगे। धागा पीछे करेंगे, ये फंदा जो सीधा है इसे होल से निकाल के ही बनाएँगे। धागा अपनी ओर, फिर से हम आगे के फंदे उल्टे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, लास्ट के फंदे को स्टिच को सीधा। तो ये हमने ग्यारहवीं सिलाई को बना के कंप्लीट कर लिया है। अब आ गए फिर से बारहवीं सिलाई की तरफ। बारहवीं सिलाई को हम किस तरह से बनाएंगे, जैसे मैंने यहाँ पर ग्यारहवीं सिलाई सीधी साइड से धागा चेंज किया था हमने नौवीं सिलाई में, दसवीं सिलाई हमने सीधी साइड से जैसी बनाई थी दसवीं और ग्यारहवीं सिलाई, इसी तरह से फिर से हम ये ऊपर जैसे यहाँ पर मैंने ये छह डिजाइन बनाए थे तो एक डिजाइन तो हमारा बन गया। इसी तरह से हम दसवीं और ग्यारहवीं सिलाई की तरह ही ये हम तीन डिजाइन और बनाएंगे। टोटल फिर से हमारे चार डिजाइन बन जाएंगे। तो मैं ये दसवीं और ग्यारहवीं सिलाई की तरह ये तीन डिजाइन और बना लेती हूँ। टोटल छह सिलाई और बनेंगी मेरी। तो ये बना लेती हूँ, फिर देखते हैं हम किस तरह से बना हमारा डिजाइन बनता हुआ आएगा। तो ये देखिए मैंने फिर से यहाँ पर अपने ये चार डिजाइन यानी कि आठ सिलाई बना के ये डिजाइन कंप्लीट कर लिया व्हाइट कलर में। तो ये अब देखिए मेरा डिजाइन शिफ्ट हो गया। तो ये सीधों फंदों पर तो मेरा उल्टे फंदे आए हैं और ये उल्टे फंदों पर सीधे फंदे आए। तो चार सिलाई का डिजाइन है फ्रेंड्स, इन्हीं आठ सिलाई में कंप्लीट होता है। तो इन्हीं आठ सिलाइयों को बार बार रिपीट करेंगे तो, तो हमारा डिजाइन कुछ इस तरह से बनता हुआ आएगा। तो फ्रेंड्स इन्हीं आठ सिलाइयों को बार बार आप इस तरह से कलर चेंज करते हुए जाइए और अपना ये ब्यूटीफुल सा रेडीमेड लुक में डिजाइन बना के कंप्लीट कर लीजिए। तो डिजाइन आपके सामने है। यदि आपको मेरा ये डिजाइन पसंद आई तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, डिजाइन आपके सामने है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली नई अच्छी सी सुंदर सी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank for.